नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के पहले संपादकीय से, जिसका शीर्षक है द रेड लाइंस। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय विभिन्न घटकों के बीच शक्तियों का पृथक्करण के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है अस्सीवां अखिल भारतीय प्रेजाइडिंग ऑफिसर्स कॉन्फ्रेंस। इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन केवड़िया के गुजरात में किया गया था और यह कॉन्फ्रेंस दो दिवसीय था। और इस कॉन्फ्रेंस के अवसर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने प्रेजाइडिंग ऑफिसर्स को संबोधित किया। आइए हर एक के संबोधन पर नजर डालते हैं। सबसे पहले प्रधानमंत्री के संबोधन में यह देखते हैं कि प्रधानमंत्री ने किन विषयों को उजागर किया। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में यह बात कही कि संविधान की संरचना के अंतर्गत हमें यह बात ध्यान रखनी चाहिए कि संवैधानिक संस्थाओं की अपनी मर्यादाएं हैं। मतलब यह कि उन्होंने संवैधानिक संस्थाओं के समक्ष लक्ष्मण रेखा की बात की। वहीं संवैधानिक संस्थाओं के मध्य शक्ति पृथक्करण पर भी उन्होंने चर्चा की और उसके साथ-साथ संवैधानिक संस्थाओं के मध्य शक्ति संतुलन पर भी उन्होंने विशेष बल दिया। प्रधानमंत्री ने यह बात कही कि अब समय आ चुका है कि हम उन प्रयासों को अपनाएं, उन पर हम बल दें जिससे संविधान के तीनों अंगों मतलब विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के मध्य अनुकूल कार्य करने का वातावरण तैयार हो सके। इतना ही नहीं, संविधान के इन तीन अंगों और लोगों के विश्वास के बीच भी मजबूती आए, मतलब लोगों के विश्वास में बढ़ोतरी हो संविधान के इन तीन अंगों को लेकर। साथ ही साथ प्रधानमंत्री ने यह बात भी कही कि संविधान और लोगों के मध्य जुड़ाव में वृद्धि होनी चाहिए और इसके लिए आवश्यक है कि संविधान के दर्शन और संविधान की जो भाषा है उसको लोकप्रिय बनाया जाए लोगों के बीच में, खासकर युवा पीढ़ी के बीच में, ताकि युवा पीढ़ी भारतीय संविधान से जुड़ सके। प्रधानमंत्री ने यह बात भी कही कि हमारे कानून की भाषा इतनी आसान होनी चाहिए कि सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी उसको समझ सके। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने यह बात भी कही कि समय के साथ जो कानून अपना महत्व खो चुके हैं उनको हटाने की प्रक्रिया भी आसान होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं राष्ट्रपति के संबोधन की। तो राष्ट्रपति ने अपने संबोधन में विपक्षी दलों की भूमिका पर बल दिया।
राष्ट्रपति का यह कहना है कि जो विपक्षी दल हैं वह सत्ता पक्ष के साथ विरोध जरूर करें, लेकिन उस विरोध का अपना एक अर्थ होना चाहिए, मतलब यह सार्थक विरोध के रूप में प्रस्तुत होना चाहिए। उसके साथ ही साथ राष्ट्रपति ने यह बात भी कही कि सांसदों और जनप्रतिनिधियों को अपने आचरण में संयम बरतने की आवश्यकता है और विरोध और हंगामा इन दोनों के बीच के अंतर को भी समझने की जरूरत है। अब हम बात करते हैं उपराष्ट्रपति के संबोधन की। उपराष्ट्रपति ने कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका प्रत्येक के संबंध में अपने विचार रखे। कार्यपालिका के संबंध में उपराष्ट्रपति का यह कहना था कि कार्यपालिका प्रत्यक्ष रूप से नागरिकों के अधिकारों और उनकी स्वतंत्रताओं का उल्लंघन कर रही है। वहीं विधायिका के संदर्भ में उपराष्ट्रपति का यह कहना था कि विधायिका अपनी सीमा का अतिक्रमण कर रही है। किस प्रकार से? तो विपक्षी दलों का जोर विरोध और हो हल्ला पर ज्यादा रहता है, जबकि सत्ता पक्ष सही परंपरा से अलग हटकर कार्य करने पर ज्यादा बल दे रहे हैं, जैसे महत्वपूर्ण बिलों पर विपक्षी दल को बिना साथ लिए उन्हें पारित करना। और अगर बात करें न्यायपालिका की, तो उपराष्ट्रपति का यह कहना है कि न्यायपालिका अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर होकर कार्य कर रही है, जिसे सामान्य भाषा में हम जुडिशियल ओवररीच कहते हैं। अब देखिए क्या उदाहरण है, जैसे दिवाली में पटाखों का प्रयोग होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस पर भी निर्णय न्यायपालिका लेती है। और जबकि जजों की नियुक्ति कार्यपालिका के द्वारा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, तो इस प्रकार के हस्तक्षेप की न्यायपालिका मनाही करती है। और न्यायपालिका का जो कार्य है उपराष्ट्रपति के अनुसार वह संविधान के दर्शनों की अवहेलना के रूप में देखी जा सकती है। और उपराष्ट्रपति का यह भी मानना है कि न्यायपालिका का यह कार्य संवैधानिक लक्ष्मण रेखा का भी एक उल्लंघन है। अब ये जो तीनों मतलब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के द्वारा जो संबोधन किए गए, अगर हम उन संबोधनों की समीक्षा करें तो हम यह कह सकते हैं कि कई वर्षों से ऐसे कई कार्य हुए हैं जो चिंता को बढ़ाने वाले हैं। अगर राजनीतिक कार्यपालिका की बात हम करें तो फिर यह बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि राजनीतिक कार्यपालिका के द्वारा जो उनको बहुमत प्राप्त हुआ है, उस बहुमत का प्रयोग वह एक राजनीतिक शस्त्र के रूप में कर रहे हैं। अगर न्यायपालिका की हम बात करें तो न्यायपालिका भी अपनी भूमिका में संतुलन स्थापित नहीं कर पा रही है। न्यायपालिका जहां केवल अधिकार क्षेत्र से बाहर होकर कार्य कर रही है, जिसके कई उदाहरणों की अभी हमने चर्चा की, वहीं सबसे बड़ी चिंता इस बात की है कि न्यायपालिका कार्यपालिका के द्वारा किए गए कुछ कार्यों के प्रति मौन धारण करती है। और यही कारण है कि कार्यपालिका के विरुद्ध दायर मुकदमे लंबे समय से न्यायपालिका में लंबित हैं। और राज्य द्वारा नागरिकों के अधिकारों और स्वतंत्रता के अतिक्रमण होने पर भी न्यायपालिका अपनी तरफ से कोई महत्वपूर्ण पहल नहीं करती है। तो ऐसे समय में आवश्यकता इस बात की है कि संवैधानिक स्थिति में जो असंतुलन की स्थिति देखी जा रही है उस पर संविधान के इन तीनों स्तंभों के द्वारा आत्मचिंतन किया जाना चाहिए। कार्यपालिका को हमेशा यह बात याद रखनी चाहिए कि जो जनादेश उसे प्राप्त हुआ है उसका वह सदुपयोग करे और उसे वह सम्मान दे, और न्यायपालिका अपने संस्थात्मक भूल में जो भी थोड़ी सी भी भूल हो उसमें सुधार करने का प्रयास करे। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने विभिन्न संवैधानिक संस्थानों के मध्य मौजूद वर्तमान समस्याओं पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है पॉलिसिंग फेथ। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है prohibition of unlawful conversion bill 2020, मतलब उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020। हालांकि इस विषय पर कल के संपादकीय में विस्तार पूर्वक चर्चा की गई है, परंतु यहां पर इस अध्यादेश का परीक्षण इस आधार पर किया जाएगा कि यह संवैधानिक कसौटी पर कितना खरा उतरेगा। तो हमें यह पता है कि prohibition of unlawful conversion bill 2020 का उद्देश्य गैर कानूनी धर्मांतरण पर रोक लगाना है, परंतु विश्लेषकों की राय पर अगर हम गौर करें तो उनके अनुसार उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाया गया यह अध्यादेश समाज के दृष्टिकोण से एक प्रतिगामी कदम है, मतलब पीछे ले जाने वाला कदम है। वहीं यह अध्यादेश पुलिस द्वारा नागरिकों के निजी जीवन और विश्वास में हस्तक्षेप को बढ़ावा देता है, जो अत्यंत ही निंदनीय है। अब देखें कि यह जो अध्यादेश है, इस अध्यादेश में अंतर धार्मिक विवाह के लिए भले ही लव जिहाद शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, परंतु स्पष्ट रूप से यह इस्लामोफोबिया पर केंद्रित है। इस अध्यादेश में धार्मिक स्वतंत्रता इस शब्द का भी प्रयोग नहीं किया गया है, जबकि इससे पहले कई राज्यों के द्वारा जो गैर धर्मांतरण कानून बनाए गए थे उसमें धार्मिक स्वतंत्रता शीर्षक का प्रयोग किया गया था। अब उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गैर कानूनी धर्मांतरण पर रोक लगाने के लिए जो अध्यादेश लाया गया है वह हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कानून से प्रेरित है। और इस अध्यादेश में देखिए क्या शब्द शामिल किया गया है। इसमें धार्मिक स्वतंत्रता शब्द का प्रयोग नहीं है, तो क्या प्रयोग किया गया है? बलपूर्वक, छल, प्रभाव में लाकर, इन शब्दों के साथ साथ बहलाकर विवाह करना को अतिरिक्त आधार बनाया गया है धर्मांतरण को गैर कानूनी सिद्ध करने का। अब जैसा कि हमने कल के संपादकीय में देखा कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो अध्यादेश लाया गया है उस अध्यादेश में जेल की सजा का भी प्रावधान है। जैसे अगर बलपूर्वक धर्मांतरण कराया जाता है तो एक से पांच वर्ष तक के जेल की सजा का प्रावधान। एससीज और एसटीज कि अल्पवयस्क और अगर महिला का बलपूर्वक धर्मांतरण कराया जाता है तो तीन से पांच वर्ष तक के जेल की सजा का प्रावधान, और अगर सामूहिक धर्मांतरण बलपूर्वक कराया जाता है तो फिर तीन से दस वर्ष तक की जेल की सजा का प्रावधान है। कि यह जो कदम उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा उठाया गया है, यह कदम आधारित है पिछले वर्ष राज्य विधि आयोग द्वारा सौंपे गए रिपोर्ट पर, जिसमें राज्य विधि आयोग ने यह बात कही थी कि अगर धर्मांतरण के उद्देश्य से शादी कराया जाता है तो इस प्रकार के प्रत्येक शादी को शून्य घोषित किया जाए। अब हम बात करते हैं स्टेनसिलास मामला 1977 ईस्वी की। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने मध्य प्रदेश और ओडिशा सरकार के धार्मिक स्वतंत्रता कानून की वैधता को बरकरार रखा था और इसी मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह बात कही थी कि संविधान के द्वारा प्रदत्त धार्मिक प्रसार का अधिकार धर्मांतरण के अधिकार को शामिल नहीं करता है। आगे देखिए कि गैर कानूनी धर्मांतरण को रोकने के लिए पहले के जितने भी कानून बनाए गए हैं उन कानूनों में शादी को धर्मांतरण रोकने का आधार नहीं बनाया गया है, परंतु हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का कानून और उत्तर प्रदेश का यह जो नया अध्यादेश है, यह स्पष्ट रूप से गैर कानूनी धर्मांतरण को रोकने के लिए शादी को आधार बनाता है। न्यायपालिका द्वारा निजता के अधिकार से संबंधित और साफिन जैन हादिया मामले से संबंधित जो निर्णय दिए गए, अगर उन निर्णयों पर हम विचार करें तो हम यह कह सकते हैं कि व्यक्ति के विवाह करने का जो अधिकार है वह अधिकार उसका मूल अधिकार है और यह निजता का भी अधिकार है और इस प्रकार के अधिकार में राज्य हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। तो इस आधार पर अगर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाए गए अध्यादेश की हम समीक्षा करें तो फिर यह अध्यादेश संवैधानिक परीक्षण की कसौटी पर सफल नहीं होगा, क्योंकि इसमें धर्मांतरण पर रोक लगाने का जो आधार दिया गया है वह विवाह है और हमें यह पता है कि विवाह व्यक्ति के निजता का अधिकार है और यह व्यक्ति के चयन का भी अधिकार है। अब इससे पहले जो भी कानून लाए गए हैं उन कानूनों में धर्मांतरण पर रोक लगाने का जो आधार रखा गया है वह आधार है लोक व्यवस्था, क्योंकि ऐसा मानना है कि बलपूर्वक और छलपूर्वक धर्मांतरण की घटना से लोक व्यवस्था के समक्ष खतरा उत्पन्न हो सकता है। और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो अध्यादेश लाया गया है उस अध्यादेश में अगर हम अंतरधार्मिक विवाह को लोक व्यवस्था पर खतरे के रूप में देखें तो फिर न्यायपालिका इस बात को नहीं मानेगी और केवल विवाह को धर्मांतरण के गैर कानूनी मानने का आधार बनाया जाए तो फिर इस न्यायिक परीक्षण में भी यह असफल हो जाएगा। यही कारण है कि इस कमी को दूर करने के लिए अध्यादेश में केवल विवाह नहीं, बहलाकर विवाह शब्द को शामिल किया गया है।
इसी अध्यादेश में एक प्रावधान है। प्रावधान क्या है कि धर्मांतरण की पूर्व जानकारी डीएम को देना अनिवार्य है। 2012 ईस्वी में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के द्वारा ठीक ऐसे ही प्रावधान को खारिज कर दिया गया। आधार क्या बताया गया कि व्यक्ति के धार्मिक विश्वास की निजता का यह प्रावधान उल्लंघन करता है। अब यह देखिए कि अध्यादेश अपने न्यायिक परीक्षण में सफल होता है या सफल नहीं होता है, यह समय की बात है। परंतु दुखद बात यह है कि अन्य राज्य के द्वारा भी अप्रत्यक्ष रूप से अंतरधार्मिक विवाह के विरुद्ध कानून लाया जाएगा और यह जो कार्य है, यह कार्य सांप्रदायिक विभाजन को बढ़ा सकता है। तो इस प्रकार आज के इस संपादकीय से संबंधित वीडियो में हमने दो संपादकीय पर चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि संविधान अपने लक्ष्य को प्राप्त करे, इसके लिए यह आवश्यक है कि संवैधानिक संस्थाएं अपनी सीमाओं का अतिक्रमण ना करें। कथन की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.